फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो आप लोग को हँसी आ रहा होगा कि आज ये दोस्त हमारी क्या दिखा रही है। तो बहुत ही यूज़फुल वाला वीडियो है, इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो दोस्तों, अभी सुबह सुबह का समय है तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब्ज़ी सब वगैरह सब, फल सब के छिलके हैं। तो इन छिलकों को हमें क्या करना चाहिए? रोज़ाना मेरे घर में इतने छिलके होते हैं तो इनको तो मैं वेस्ट नहीं करती हूँ। इनको जो हमारी माता जी क्या करती हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो गाय में, गाय आता है, गाय माता जी आते हैं हमारे घर तो यहाँ ऐसे ही करके रोटी, चावल, जो भी अनाज आपके घर में बचे हुए रहते हैं, उनको वेस्ट नहीं करना चाहिए। गाय आए तो उनको दे दीजिएगा। और ये ऐसे ही रोज़ाना कुछ ना कुछ बचता है तो गाय के हम देते हैं ऐसे ही करके और ये छिलका भी उनको दे देते हैं। इससे क्या होगा कि एक तो ये आपका जो छिलका है वैसे ही लोग इधर उधर फेंक देते हैं तो एक प्रकार का वेस्ट हो गया। लेकिन अगर ये सब्ज़ी और फलों से ये जो वेस्ट मटेरियल है अगर आप गाय को दे दो तो ये एक तो पुण्य का काम भी हुआ, प्लस क्या होगा अगर गाय इनका सेवन करेंगी तो वो स्वस्थ भी रहेंगी और क्योंकि ग्रीन वेजिस और फल के ये छिलके हैं तो इनके इनके ज़रिए अगर गाय इनका सेवन करेंगी तो दूध भी अच्छा हम लोग को मिलेगा। और गाय का दूध तो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लाभकारी होता है। तो एक तो ये यूज़फुल हो गया और दूसरा क्या होगा कि अगर आपके आगे पीछे जो पेड़ पौधे रहते हैं, पेड़ पौधे में भी इन छिलकों का बहुत ही बड़ा योगदान है, क्योंकि अभी जो हम केमिकल वाले जो दवाई यूज़ करते हैं पौधे में तो उनका कहीं ना कहीं अगर ज़्यादा पड़ जाए तो वो सूख जाते हैं हमारे पौधे। लेकिन ये क्या हुआ, ये एकदम ओरिजिनल खाद हुआ। तो इन सबको भी आप सुखा के धूप में अगर आप पेड़ में सुखा के डालोगे या फिर ऐसे ही डाल दोगे तो ये खुद ही सूख जाएगा। तो इससे जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं वो भी बहुत अच्छे खिले खिले होते हैं, उनकी फ़सल चाहे फूल की हो या सब्जियों की बहुत ही अच्छी होती है दोस्तों। तो प्लीज़ इस प्रकार बहुत छोटी सी यूज़फुल वीडियो थी तो मैंने सोचा, मैं पहले सोची कि बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ, मन में थोड़ा ये हो रहा था, लेकिन फिर सोचा चलो यार दोस्तों को बता देते हैं कि वेस्ट नहीं करना चाहिए इनको भी। इतनी सारी हो गई थी तो दोस्तों एक अच्छा काम भी हो गया और साथ ही साथ इसको आप अपने पेड़ पौधे में भी इस्तेमाल कर सकते हो, खाद वगैरह के रूप में, तो ये बहुत ही लाभप्रदक होता है और अच्छी अच्छी आपको फूल भी मिलेंगी अगर आपने फूल की क्यारियाँ पीछे आगे लगाई है और सब्जी भी अच्छी मिलेगी। तो ये छोटी सी वीडियो आप लोग को कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा।
नहीं तो गैस नहीं तो।
और ऐसे ही छोटी छोटी वीडियो के साथ मैं मिलती रहूँगी, आप लोग के लिए यूज़फुल वीडियो लाती रहूँगी।
तक आप खुश रहिए, आबाद रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी इस प्यारी सी दोस्त को अपने हर वेस्ट मटेरियल को किसी न किसी काम में यूज़ करके मुझे याद करते रहिए। तो फ़िलहाल तो मैं इसको ऐसे ही यूज़ करती हूँ, बारह मतलब हर बारह महीना ऐसे ही यूज़ होता है हमारे घर में, हर वेस्ट मटेरियल का कुछ ना कुछ काम हो जाता है दोस्तों। आगे पीछे जिस घर में हम रहते हैं तो मेरे आगे पीछे भी फूल क्यारियों की बहुत सारी पौधे सब लगे हुए हैं तो उनकी भी वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो दोस्तों, आप वीडियो कैसा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे लिख के बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।